दोस्तों, बहुत सी गर्भवती महिलाओं का सवाल होता है कि normal delivery के लिए हमें प्रेगनेंसी में क्या करना चाहिए, ऐसे कौन से काम हैं या ऐसे कौन से प्रयास हैं जिन्हें हमें प्रेगनेंसी में करना चाहिए जिससे आगे चल के हमारी normal delivery आसानी से हो पाएगी। तो गाइज, आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे और जानेंगे कि अपनी प्रेगनेंसी के अंदर आपको ऐसे कौन से काम करने चाहिए जिससे आपकी normal delivery के चांसेस बहुत हद तक बढ़ जाते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, अगर चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा, जिससे हमारी डिलीवरी या प्रेगनेंसी से रिलेटेड वीडियोस आप तक समय से पहुंचती रहेगी। हमारा एक और चैनल है जो हाउसवाइफ से रिलेटेड है, हाउसवाइफ की प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, तो अगर आप उसमें भी इंटरेस्टेड हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उस चैनल पे भी जा सकते हैं। तो आइए गाइज, अब वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, माँ बनना हर महिला के लिए एक खुशनुमा पल होता है, लेकिन इस पल को, इस घड़ी को पाने के लिए उसे बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, उसे मुश्किलें झेलनी पड़ती हैं। प्रेगनेंसी में आपको छोटी-मोटी प्रॉब्लम्स झेलनी ही पड़ती है और उन्हीं मुश्किलों में से एक प्रॉब्लम है आपकी डिलीवरी का होना। दोस्तों, डिलीवरी हर महिला चाहती है कि उसकी डिलीवरी सिजेरियन तरीके से ना होकर नॉर्मल तरीके से हो जाए। महिला नॉर्मल तरीका इसलिए चाहती है कि वो बहुत जल्दी रिकवर हो जाती है और अच्छे से अपने बेबी का ध्यान रखने के लिए वो अपने आप को सक्षम महसूस करती है। लेकिन गाइस, प्रेगनेंसी के अंदर उनसे कुछ ऐसी गलतियां हो जाती हैं जिनके कारण उनकी normal delivery में परेशानी आती है और डॉक्टर्स भी normal delivery ना करके सिजेरियन डिलीवरी की तरफ अपना रुख करते हैं। दोस्तों, शुरुआती प्रेगनेंसी हमें ये नहीं पता चल पाता कि हमारी डिलीवरी नॉर्मल तरीके से होगी या फिर सिजेरियन तरीके से होगी, लेकिन अपनी प्रेगनेंसी में हम कुछ ऐसे प्रयास कर सकते हैं जिससे हम अपनी normal delivery को और भी आसान बना सकते हैं। तो आइए गाइस, जानते हैं वो कौन सी बातें हैं, कौन सी चीज़ें हैं जिनका ख्याल रख के हम अपनी normal delivery को और भी आसान बना सकते हैं और आसानी से हमारी normal delivery कम दर्द में हो जाती है। गाइस, अपनी प्रेगनेंसी में आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है अपने एक्टिविटी में। आपको प्रेगनेंसी के अंदर आलस बिल्कुल नहीं आने देना है, अपने आप को एक्टिव रखना है। यदि आपको ये लग भी रहा है कि सुबह मुझे देर तक सोना है तो दोस्तों देर तक ना सोएं, सुबह उठकर मॉर्निंग वॉक जरूर किया करें। घर के छोटे-मोटे काम प्रेगनेंसी के दौरान भी किए जा सकते हैं। दोस्तों, ये ज़रूरी नहीं है कि आप घर के काम ना करें, भारी सामान ना उठाएं, बहुत भारी चीज़ों को इधर से उधर ना खिसकाएं, लेकिन घर के छोटे-मोटे काम आप हमेशा करती रहें, इससे आप एक्टिव रहेंगी और आपका बेबी भी एक्टिव रहेगा। अगला पॉइंट है अपने वजन पर ध्यान देना। दोस्तों, प्रेगनेंसी के अंदर हर महिला का वजन थोड़ा बहुत बढ़ता है, लेकिन प्रेगनेंसी में आपको ध्यान ये देना है कि आपका वेट बहुत ज़्यादा ना बढ़ने पाए, क्योंकि यदि प्रेगनेंसी में आपका वेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो normal delivery में ये दिक्कत करता है और आगे चल के आपकी सिजेरियन डिलीवरी करानी पड़ती है।
प्रेगनेंसी में अगला पॉइंट है जिस पर आपको विशेष ध्यान देना है, वो है आपका खान पान। दोस्तों, प्रेगनेंसी में यदि आप कमज़ोर हैं, पोषक तत्व तो आपकी बॉडी में नहीं है, तो आप अपने बेबी को हेल्दी नहीं रख पाती हैं। इसलिए ध्यान रखें कि हमेशा पोषक तत्वों से युक्त भोजन करें। प्रेगनेंसी में आपको आयरन और कैल्शियम की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है, जिसके कारण आपको अपने भोजन में आयरन और कैल्शियम वाली चीज़ों को ज़्यादा शामिल करना है। दोस्तों, प्रेगनेंसी में यदि आप वीक हैं या फिर आपको आयरन या कैल्शियम की कमी है तो इससे आपके बेबी में भी इनकी कमी हो सकती है, आयरन की डिफिशियंसी हो सकती है, जिसकी आपकी normal delivery में प्रॉब्लम आ सकती है और आपका बेबी भी वीक हो सकता है। इसलिए दोस्तों, अपने खान पान पर अपनी प्रेगनेंसी में पूरा पूरा ध्यान दीजिएगा, जिससे आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी रहे। दोस्तों, अगला पॉइंट है अपने आप को हाइड्रेट रखना। प्रेगनेंसी में अपने आप को ज़रूर हाइड्रेट रखें, इससे आपकी बॉडी हेल्दी रहेगी। दोस्तों, पानी की कमी आपकी बॉडी में नहीं होनी चाहिए। आपके बॉडी में जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है, जिसमें बेबी रहता है, वो भी पानी से ही बना होता है, जिससे बेबी को ऊर्जा मिलती है। तो दोस्तों, यदि आपकी बॉडी में पानी की कमी होगी तो एमनियोटिक फ्लूइड में भी पानी की कमी हो सकती है। इसलिए अपनी प्रेगनेंसी में कम से कम 8 से 10 ग्लास पानी आपको ज़रूर पीना चाहिए। दोस्तों, हमारा अगला पॉइंट है कि अपने आप को प्रेगनेंसी में तनाव से दूर रखें। दोस्तों, आपने सुना ही होगा कि माँ की एक्टिविटी का हर असर आपके बेबी पर पड़ता है। तो दोस्तों, यदि प्रेगनेंसी में आप तनाव लेती हैं, हमेशा किसी बात को लेके चिंतित रहती हैं, तो इसका असर आपके बेबी की ग्रोथ पर पड़ता है, बेबी भी स्वस्थ नहीं रह पाता है। तो गाइस, प्रेगनेंसी में इन सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको डॉक्टर के परामर्श से योग प्राणायाम करते रहना है, जिससे आपका बेबी भी स्वस्थ रहेगा और आपकी प्रेगनेंसी भी स्वस्थ रहेगी। गाइस, मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।